Hello good morning दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे सेप्टेक technical analysis में। आज हम Nifty की वीकली analysis करेंगे। 23 जून 2018 का ये वीडियो है और आने वाले वीक का कंप्लीट स्टडी और analysis करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। ओनली Nifty की मैं analysis करने की कोशिश करूंगा क्योंकि इस हफ्ते बहुत ही क्रूशल रहने वाला है। जिस तरीके से मैंने लास्ट वीक में analysis किया था कि इस हफ्ते ट्रेंड रिवर्सल होगा, तो ये डाउन ट्रेंड नहीं होने वाला और रिवर्सल का चांसेस बहुत ही कम है। वीकली लेवल analysis बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, कौन से वीक में कैसा ट्रेंड रहने वाला है। तो हमने लास्ट वीक में ही सजेस्ट कर दिया था कि इस वीक में बहुत बड़ी गिरावट नहीं आएगी। जिस तरीके से 10,800 के ऊपर और 10,900 के अंदर में कंसोलिडेट किए लास्ट वीक में, उसी तरीके से इस हफ्ते में भी 10,700 और 10,800 के बीच में कंसोलिडेट करेंगे और सेम चीज़ इस हफ्ते में हमने देखा। अब यहाँ से क्या लगता है मार्केट, क्या यहाँ से आने वाले वीक में ट्रेंड रिवर्सल होने वाला है? और एक्चुअली ट्रेंड रिवर्सल का मतलब ये होता है या तो आइदर अपसाइड या डाउन साइड। तो अब और जो मैंने analysis किया हुआ है कि एक साल तक 5 से 8 महीने तक हम ऊपर नहीं जाने वाले हैं, तो ऑलमोस्ट 5 महीने हो चुके हैं और एग्जैक्ट 5 मंथ हुए हैं। अगर आप देखेंगे तो 29 फरवरी से लेकर के 29 जनवरी से लेकर के 29 जून तक कंप्लीट 5 मंथ हो जाएंगे। और उसके बाद हम नेक्स्ट जो सीरीज आता है, अगर 29 जून तक ऊपर, 29 जून के बाद अगर हम 10,900 के ऊपर नहीं जाते हैं तब तक हम अगले 5 महीने के लिए डाउन ट्रेंड में ही रहने वाले हैं। तो अब मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि इस हफ्ते मीन्स 29 जून 2018 तक एक बहुत ही बड़ा क्रूशल होने वाला है मार्केट के लिए। इसीलिए मैंने आप लोगों से हर वीडियो में बोला है कि स्टॉक पिकिंग करने वाला टाइम है, लॉन्ग टर्म बुल मार्केट में है। Nifty यहाँ से कहाँ पे बॉटम बनाएगा अभी ये कहना मुश्किल है, क्योंकि 9951 का जो बॉटम बना था 23 मार्च 2018 को, एक तरीके से 38% पूरे मूवमेंट का 38% मूवमेंट कंप्लीट कर चुका है। और प्राइस वाइज करेक्शन अगर वही है, मीन्स वही अगर फाइनल बॉटम है, तो टाइम वाइज करेक्शन 30 जून को कंप्लीट हो जाएगा। It's means 30 June means 29 जून का ये हफ्ता फ्राइडे की क्लोजिंग है, तो 29 जून के बाद हम आइदर ब्रेक करते हैं, मीन्स नीचे के लेवल को रिवर्सल देते हैं, तो हम एक नया लो के लिए तैयारी करेंगे। मीन्स कि ये लो लो नहीं है और भी नीचे जाएंगे, जो हमारा प्रीवियस वीडियो में analysis था। लेकिन अगर हम इस लेवल को ब्रेक करेंगे ऊपर की तरफ, ये जो ट्रायंगुलर ब्रेकआउट होगा और एक तरीके से असेंडिंग ट्रायंगल ब्रेकआउट होगा, तो इसका चांसेस ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होने का होता है। इसका मतलब ये नहीं कि मैं तेजी की बात कर रहा हूँ Nifty में, लेकिन 10 to 10% से 20% मैं आइदर ब्रेकआउट ऊपर के चांसेज होता है, टेक्निकली ऊपर के लेवल को ब्रेक करेगा, आइदर 80% चांस है नीचे की तरफ ब्रेकआउट करेगा। technical चार्ट पे अगर देखा जाए तो एक तरीके से ये ऊपर की तरफ ही ब्रेकआउट करने वाला है। तो एज फॉर analysis यहाँ से टेक्निकली ब्रेकआउट ऊपर की तरफ होगा, लेकिन as for my time cycle analysis ये नीचे की तरफ ब्रेकआउट होना चाहिए, ब्रेकडाउन होना चाहिए। और इसका Target जो इसका रेंज है 10,930 और नीचे का रेंज है 418, मीन्स कि 500 पॉइंट का। तो जहां से भी ब्रेकडाउन करेगा, अगर 875 के लेवल से ब्रेकडाउन करता है 880, तो यहाँ से 500 पॉइंट 343 का Target, जो मैं प्रीवियस हर वीडियो में बोलता आया हूँ कि 343 का एक बॉटम बनेगा और उसके बाद फिर से हम ऊपर की तरफ जाएंगे और उसके बाद अक्टूबर में एक फाइनल बॉटम बनेगा। तो यहाँ पे दोनों तरीके से आपको देखना पड़ेगा कि आने वाला हफ्ता मेक एंड ब्रेक लेवल होने वाला है। तो इसलिए इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा इंडेक्स को अवॉइड करें, वॉच करें। ट्रेंड लाइन का निचला लेवल ब्रेकडाउन होता है, ये जो लेवल है ये लेवल है 10,000, अगर नेक्स्ट इस हफ्ते के लिए 10,710 का जो बॉटम है, अगर कैंडलस्टिक चार्ट का ब्रेकडाउन देखा जाए और 10,708 10 का अगर बॉटम ब्रेक करता है तो हम 343 का बॉटम बनाएंगे, लो बनाएंगे अगले 10 से 15 दिनों के अंदर में, वरना हम ऊपर के लेवल को ब्रेक करेंगे। 10,880 के लेवल को ब्रेक किया और किसी भी कारणवश वीकली क्लोजिंग करेंगे तो हम ऊपर के Target को टच कर सकते हैं। मीन्स कि 11,100 का जो टॉप था उसको भी हम ब्रेक करेंगे। तो अब हम देखते हैं कि आने वाले हफ्ते का क्या ट्रेंड रिवर्सल रहने वाला है, उसकी कंप्लीट वीकली लेवल analysis से स्टडी करेंगे। तो आगे हम देखते हैं। तो technical analysis के बेसिस पे, ट्रेंड analysis के बेसिस पे देखते हैं इस हफ्ते का क्या रेंज निकलने वाला है Nifty का। एक्चुअली मेरी जो analysis है कि 21 के बाद वाला जो वीक होगा वो एक ट्रेंड रिवर्सल का रेंज होगा और आइदर टॉप या बॉटम बनेगा। मैं आज के वीडियो में लेवल दे रहा हूँ, लेकिन मेरी जो पुराना प्रीवियस व्यू था कि हम एक बॉटम बनाएंगे 28 से 29 तारीख तक बॉटम बनाएंगे, तो मैं उस व्यू पे भी बरकरार हूँ। या तो 10,875 के लेवल को ब्रेक करेगा तो हम ऊपर के तरफ जाएंगे, और अगर किसी भी कारणवश 10,710 के लेवल को ब्रेक करता है तो हम 10,660 और 10,550 तक जा सकते हैं। तो दोनों ही तरफ का Target ओपन है। और रिवर्सल का डेट का मतलब ये नहीं होता कि हम लो ही बनाएंगे। रिवर्सल का डेट एक ऐसा डेट होता है जिसमें जिधर भी ब्रेकआउट होगा, ये लास्ट वीक में डिसाइड होता है कि किधर को ब्रेक होने वाला है। तो इस हफ्ते में अगर ट्रेंड रिवर्सल होने वाला होगा तो सबसे पहली बात कि 10,884 के ऊपर किसी भी दिन क्लोजिंग नहीं हुआ है। तो इस बार अगर किसी भी कारणवश 10,890 के ऊपर बंद हो तो ही हम तेजी समझेंगे, वरना 10,780, 10,930 के आसपास स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और वहाँ से अगर ब्रेकडाउन आता है ऊपर के लेवल को छू करके किसी भी कारणवश 10,860 के लेवल के नीचे का रिवर्सल मिले तो वहाँ पे हम डाउन ट्रेंड प्रोजेक्ट कर सकते हैं, जिसका Target 10,690 और 10,660 तक का हो सकता है इस फ्राइडे का। तो ये रहा मेरा इस हफ्ते का Nifty पे analysis. सेकंड वीडियो पे मैं बैंक Nifty पे कंप्लीट स्टडी analysis करने वाला हूँ, तो इसलिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. Okay, bye.